हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के बीच लेके आया हूँ basic electronics का MCQ क्वेश्चन। हम देखेंगे पहला क्वेश्चन है हमारा, a semiconductor is formed by dash one. Semiconductor जो होता है वो कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए सेमीकंडक्टर है, सेमीकंडक्टर के पास negative temperature coefficient of resistance होता है, यानी आपका ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the most commonly used semiconductor, सबसे ज़्यादा जो यूज होने वाला सेमीकंडक्टर है वो आपका सिलिकॉन है। इस सेमीकंडक्टर है जनरली, सेमीकंडक्टर का जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है वो चार होता है। The resistivity of pure germanium under standard condition is about ohm centimetre होता है। The resistivity of a pure silicon, pure silicon का रेजिस्टिविटी लगभग छः हज़ार ओम सेंटीमीटर होता है। When a pure semiconductor is heated its resistance, जब प्योर सेमीकंडक्टर के को हीट किया जाता है तो उसका रेजिस्टेंस घटता है प्योर सेमीकंडक्टर का, और इम्प्योर सेमीकंडक्टर को जब हीट किया जाता है तो उसका रेजिस्टेंस बढ़ता है। The strength of a semiconductor crystal comes, semiconductor crystal का स्ट्रेंथ कहाँ से आता है? उसका जो बॉन्डिंग रहता है इलेक्ट्रॉन पेयर का जो बॉन्डिंग होता है उससे आता है। When a pentavalent impurities is added, अब जानते हैं जब पेंटावेलेंट इम्प्योरिटीज को मिलाते हैं प्योर सेमीकंडक्टर में तो पी टाइप सेमीकंडक्टर बनता है, और ट्राइवेलेंट मिलाते हैं तो एन टाइप। तो यहाँ पेंटावेलेंट मिलाते हैं तो मेरा आप, ओ सॉरी याद रखिएगा, पेन ट्राइवेलेंट इम्प्योरिटीज मिलाने से आपका पी टाइप सेमीकंडक्टर बनता है और पेंटावेलेंट इम्प्योरिटीज मिलाने से आपका एन टाइप सेमीकंडक्टर बनता है। क्योंकि पेंटावेलेंट इम्प्योरिटीज में क्या होता है, पांच गो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है तो एक इलेक्ट्रॉन फ्री रहता है, इसलिए वहाँ पे एन टाइप सेमीकंडक्टर बनता है। और ट्राइवेलेंट मिलाते हैं तो वहाँ तीन गो इलेक्ट्रॉन होता है तो एक तो और होल्स बन जाता है, होल्स क्रिएट होता है, जिसके कारण से उसको पी टाइप सेमीकंडक्टर कहते हैं। तो यहाँ पे आपका पेंटावेलेंट मिलाया जा रहा है, इसलिए एन टाइप सेमीकंडक्टर जो है वो आपका करेक्ट होगा, यानी आप एन टाइप सेमीकंडक्टर सही मारिएगा।
Addition of pentavalent impurities to a semiconductor creates many. Pentavalent impurity अभी बताया, पेंटावेलेंट इम्प्योरिटीज को यदि हम मिलाएंगे तो क्या होगा, फ्री इलेक्ट्रॉन क्रिएट होगा। ए पेंटावेलेंट इम्प्योरिटी, पेंटावेलेंट में पांच गो वैलेंस इलेक्ट्रॉन अभी हम जस्ट बताए थे आपको, दो नंबर ऑप्शन सही है। An N type semiconductor is, N type semiconductor क्या जो होता है वो इलेक्ट्रिकली देखिए न्यूट्रल होता है। ए ट्राइवेलेंट, ट्राइवेलेंट में क्या होगा, तीन गो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होगा। Addition of trivalent impurities to a semiconductor, अब ट्राइवेलेंट मिलाएंगे तो वहाँ पर तो होल्स क्रिएट होगा ना, चूँकि सेमीकंडक्टर का वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो होता है, आप ध्यान दीजिए सेमीकंडक्टर का वैलेंस इलेक्ट्रॉन चार गो होता है और आप उसमें होल्स कितना दे रहे हैं, तीन गो दे रहे हैं, तो तीन गो इलेक्ट्रॉन इसको दे रहे हैं ट्राइवेलेंट के द्वारा, तो एगो तो होल्स के लिए जगह क्या हो जाएगा, बचे जाएगा ना, यानी होल्स यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। A hole is a semiconductor is defined as, hole क्या होता है, एक incomplete part of electron pair bond जो होता है उसका एक इनकम्प्लीट पार्ट है। चूँकि आप जानते हैं पांच को मान लीजिए, आप मान लीजिए चार गो सिलिकॉन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे आपने मिलाया ट्राइवेलेंट एल्युमिनियम मिलाया, मान लीजिए यहाँ पे कितना है, तीन गो इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, तो तीन गो तो तीन गो के साथ पेयर कर लेगा, लेकिन इसमें एक इलेक्ट्रॉन आपका बच जाएगा, तो यहाँ पे क्या होगा, होल्स क्रिएट होगा, जिसके कारण से ये तो पेयर बनेगा नहीं, तो incomplete part of electron pair bond होता है। The impurity level in an extrinsic semiconductor is about that dash of pure semiconductor. Pure semiconductor कितना होता है, वन एटम जो होता है वो 180 एटम के बराबर होता है। As the doping to a pure semiconductor increases, doping से प्योर सेमीकंडक्टर का जो रेजिस्टेंस है वो तो इंक्रीज होता है। So sorry, as the doping to a pure semiconductor increase increases the bulk resistance of semiconductor, तो सेमीकंडक्टर का रेजिस्टेंस क्या होता है, आप देखिए डोपिंग क्यों किया जाता है, उसके कंडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए, और कंडक्टिविटी बढ़ेगा तो उसका रेजिस्टिविटी क्या होगा, घटेगा, मतलब आपका तीन नंबर ऑप्शन सही है। A hole and electron in close proximity would tend to, अब होल्स पॉजिटिव होता है, इलेक्ट्रॉन निगेटिव होता है, तो क्या करेगा, एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगा, attract each other.
In a semiconductor current conduction, semiconductor में करंट किसके कारण, होल्स और इलेक्ट्रॉन के कारण, तीन नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। The random motion of holes and free electron due to thermal agitation is called diffusion कहते हैं उसको हम लोग। होल्स और इलेक्ट्रॉन का जो रैंडम मोशन होता है, ठीक है, वो थर्मल एजिटेशन के कारण से, तो उसको हम लोग डिफ्यूजन कहते हैं। A forward bias PN junction diode has a resistance of the order, ठीक है, उसका ओम में होता है, क्योंकि आप जानते हैं फॉरवर्ड बायस में जो पीएन जंक्शन होता है वो कंडक्ट करता है, मतलब रेजिस्टेंस क्या होगा, कम होगा। कम मतलब क्या, यहाँ पे तीन ऑप्शन है आपका, ohm, kilo ohm, mega ohm, तो सबसे कम क्या है, ओम है। The battery connection required, forward bias में क्या होता है, पॉजिटिव टर्मिनल जो होता है वो पी टाइप से और निगेटिव टर्मिनल जो होता है एन टाइप से, तो यहाँ पे वन नंबर आपका सही है। The barrier voltage of a PN junction for germanium, germanium के लिए बैरियर पोटेंशियल तीन वोल्ट होता है। In the depletion region of a PN junction there is a shortage of holes और इलेक्ट्रॉन का शॉर्टेज शॉर्टेज होता है डिप्लेशन लेयर में, आप देखे होइएगा होल्स और electron. A reverse bias PN junction, reverse bias PN junction में जो होता है क्या होता है, पहला है वेरी नैरो डिप्लेशन लेयर, नहीं डिप्लेशन लेयर तो ज़्यादा होता है चौड़ाई इसका, ऑलमोस्ट नो करंट, ये एकदम सही है, करंट जो होता है बहुत कम होता है। A PN junction act as a PN junction जो होता है कैसे, अब मान लीजिए पीएन जंक्शन क्या है, एक तरह से डायोड है, और डायोड जो होता है सिर्फ एक डायरेक्शन में करंट पास करता है, मतलब यूनि डायरेक्शनल स्विच का काम करेगा आपका ये। A reverse biased PN junction has a resistance, अब रिवर्स बायस में क्या होगा, रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होगा, तो चूँकि वो कंडक्ट तो करता नहीं है तो मेगा ओम आपका हो जाएगा। The leakage current across a PN junction, PN junction में लीकेज करंट जो होता है ना वो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर के कारण होता है, मतलब A option minority carriers. When the temperature of an extrinsic semiconductor is increase the pronounced effect, यदि टेम्परेचर बढ़ाएंगे एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर का तो उसका जो इफेक्ट होगा वो किस पे, वो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर पे उसका इफेक्ट पड़ेगा। With forward bias to a PN junction the width of depletion layer, forward bias में चूंकि कंडक्ट करता है, कंडक्ट करता है मतलब इसका मतलब डिप्लेशन लेयर की चौड़ाई कम होगा, मतलब decreases. The leakage current, leakage current का वैल्यू बहुत कम होता है, लगभग लगभग म्यू एम्पियर आ जाएगा, सबसे छोटा यूनिट इसमें यही है।
In an intrinsic semiconductor the number of free electron, intrinsic मतलब क्या होता है? प्योर सेमीकंडक्टर, प्योर सेमीकंडक्टर में जितना इलेक्ट्रॉन्स होगा उतना ही होल्स होगा, मतलब equals the number of hole. At room temperature an intrinsic semiconductor है जो रूम टेम्परेचर पे बहुत कम फ्री इलेक्ट्रॉन और होल होता है, क्योंकि वो रूम टेम्परेचर पे ये इंसुलेटर की भांति बिहेव करता है। At absolute temperature an intrinsic semiconductor, absolute temperature पे तो इसको कोई नो होल्स होता है न ही फ्री इलेक्ट्रॉन्स होता है, ठीक है। रूम टेम्परेचर पर देखिए बहुत कम फ्री इलेक्ट्रॉन होल होता है और एब्सोल्यूट टेम्परेचर पे no holes no free electrons. At room temperature an intrinsic silk an intrinsic silicon crystal act approximately as insulator की भांति बिहेव करेगा। Under normal condition a diode conduct current, diode जो होता है फॉरवर्ड बायस में करंट कंडक्ट करता है। The term bias in electronics usually means, bias का मतलब क्या होता है? पहला है the value of AC voltage, नहीं, the the condition of current तो नहीं, कौन सा करंट है चर्चा नहीं है। The value of DC voltage for the device to operate properly, device को ऑपरेट करने के लिए डीसी वोल्टेज दिया जाता है, ये आपका एकदम सही है।